हर जलते दिए तले अंधेरा होता है, हर रात के पीछे एक सवेरा होता है। लोग डर जाते हैं मुश्किलों को देखकर, पर हर मुश्किल के पीछे सफलता का सवेरा होता है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 9 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज के करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें। इस वीडियो को जल्दी से शेयर कर दीजिए आपके सभी फ्रेंड के साथ, जो भी आपके फ्रेंड्स गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन करें फेसबुक स्टडी ग्रुप में, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और दोस्तों ये वीडियो आप आखिरी तक देखा करिए, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है प्रत्येक गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन तो आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि नियुक्तियों से रिलेटेड है। देखिए हाल ही में किसे मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों हाल ही में मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम को, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि भारत सरकार ने 7 दिसंबर 2018 को कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम को मुख्य आर्थिक सलाहकार नियुक्त किया है और उनका कार्यकाल 3 वर्ष का होगा। आपको बता दें दोस्तों कि यह वर्तमान में Indian school of business Hyderabad में एसोसिएट प्रोफेसर के रूप में कार्यरत हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों वह Bandhan bank, national institute of bank management और आरबीआई अकादमी के बोर्ड पर भी कार्यरत हैं, ठीक है। तो हाल ही में किसे मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम के, जरूर याद रखिएगा, आपके आगामी एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। दोस्तों वीडियो का टारगेट लाइक से आज का 16,000 लाइक है, तो फटाफट वीडियो लाइक करके हमें हौसला हमारा जरूर बढ़ाएं, ठीक है दोस्तों। चलिए दूसरा क्वेश्चन है, खाद्य और कृषि संगठन ने किस वर्ष को मिलेट्स के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाने के भारत के प्रस्ताव को मंजूरी मिल गई है, मंजूरी दे दी है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2023 को, ठीक है। देखिए दोस्तों याद रखिएगा कि खाद्य और कृषि संगठन ने 2023 को मिलेट्स के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाने के भारत के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। अभी मिलेट्स क्या है आपको बता दें कि मिलेट्स में ज्वार, बाजरा, रागी और मोटा अनाज शामिल हैं, जिन्हें एक साथ पोषक अनाज कहा जाता है, ठीक है। देखिए दोस्तों ये जो खाद्य और कृषि संगठन है 2020 और 21 के लिए विश्व खाद्य कार्यक्रम के कार्यकारी बोर्ड के लिए भारत की सदस्यता को भी मंजूरी दी है, ठीक है। तो यह निर्णय रोम में खाद्य और कृषि संगठन काउंसिल के 160वें सत्र में लिया गया था। तो खाद्य और कृषि संगठन ने किस वर्ष को मिलेट्स के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाने के भारत के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो ये दिया है 2023 को, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों, किसने दिसंबर 2018 को रोम में ग्लिंका वर्ल्ड सॉइल प्राइज 2018 जीता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी रतन लाल, ठीक है, ऑप्शन सी रतन लाल। देखिए दोस्तों 6 दिसंबर को रोम में संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन मुख्यालय में एक समारोह में रतन लाल ने ग्लिंका वर्ल्ड सॉइल प्राइज 2018 जीता है, ठीक है। आपको बता दें कि उन्हें स्थायी मिट्टी प्रबंधन और मिट्टी संसाधनों की सुरक्षा में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए सम्मानित किया गया था। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि ग्लिंका वर्ल्ड सॉइल प्राइज मुद्रा विज्ञान पेशे में सर्वोच्च सम्मान माना जाता है, ठीक है।
तो दिसंबर 2018 में रोम में ग्लिंका वर्ल्ड साइल प्राइज 2018 किसने जीता है? Ratan Lal, option C. Question number fourth है, किस देश ने चंद्रमा की दूरवर्ती सतह पर रोबोटिक क्राफ्ट लैंड करने के लिए पहला मिशन लॉन्च किया है? तो ये किया दोस्तों चाइना ने, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, चीन ने चंद्रमा की दूरवर्ती सतह पर रोबोटिक क्राफ्ट लैंड करने के लिए पहला मिशन लॉन्च किया है और यह मिशन का नाम है चैंग ई फोर। इसका क्या नाम है? चैंग ई फोर। आपको बता दें कि यह मिशन जिसमें एक स्थिर लैंडर और रोवर शामिल है, चंद्रमा की दूरवर्ती सतह पर वॉन कर्मन क्रेटर का पता लगाया। किसका? वॉन कर्मन। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि यह payload Long March three B rocket द्वारा ले जाया गया था, ठीक है, तो याद रखिएगा चीन ने किया है, ठीक है। क्वेश्चन फिफ्थ है, किस आयोग ने दिसंबर 2018 में A I for all global hack hackathon launch किया है? तो ये किया दोस्तों नीति आयोग ने, ठीक है, नीति आयोग। देखिए आपको बता दें नीति आयोग ने A I for all global hackathon launch किया है। A I means artificial intelligence, ठीक है। नीति आयोग ने इस हैकथॉन को लॉन्च करने के लिए सिंगापुर स्थित आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप परलिन के साथ भागीदारी की है, ठीक है, परलिन। आपको बता दोस्तों कि इस हैकथॉन का उद्देश्य क्या है? जागरूकता को बढ़ावा देना और ऐसे समाधान विकसित करना जो बुनियादी ढांचे की चुनौतियों का समाधान करने के लिए कुशल कंप्यूटिंग का लाभ प्रदान करते हैं, ठीक है। तो NITI Aayog, national institution for transforming India, योजना आयोग के स्थान पर इसकी स्थापना की गई थी एक जनवरी 2015 को, ठीक है। इसका अध्यक्ष भारत का प्रधानमंत्री होता है, वर्तमान में मोदी जी हैं, उपाध्यक्ष हैं वर्तमान में डॉक्टर राजीव कुमार, तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, किस संगठन ने सड़क सुरक्षा पर 2018 वैश्विक रिपोर्ट जारी किया है? तो किया दोस्तों डब्ल्यू एच ओ ने, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सड़क सुरक्षा पर 2018 वैश्विक स्थिति रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार दोस्तों 2016 में यातायात से संबंधित मौतों की संख्या 1.35 बिलियन मिलियन तक पहुंच गई, ठीक है। आपको बता दें कि यातायात से संबंधित मौत अब पाँच से उनतीस वर्ष के बीच बच्चों और युवा वयस्क की मौत का अग्रणी वैश्विक कारण है। सबसे अधिक मृत्यु दर अफ्रीका में है, ठीक है। इसमें तो किस संगठन ने सड़क सुरक्षा पर 2018 वैश्विक रिपोर्ट जारी की है? डब्ल्यू एच ओ, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने। क्वेश्चन सेवन्थ है, Asian Tour Order of Merit जीतने वाले सबसे युवा भारतीय कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शुभंकर शर्मा, ठीक है। देखिए दोस्तों गोल्फ खिलाड़ी हैं ये शुभंकर शर्मा ने Asian Tour Order of Merit जीतने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय बने हैं। वह Asian Tour Order of Merit जीतने वाले पांचवें भारतीय हैं। उनके पहले दोस्तों आपको बता दें ज्योति रंधावा ने 2002 में, अर्जुन अटवाल ने 2003 और जी मिल्खा सिंह 2006 और 8 में और अनिरुद्ध लाहिरी 2015 में Asian Tour Order of Merit जीता था।
आपको बता दें कि जीव मिल्खा सिंह दोस्तों दो बार मेरिट सम्मान जीतने वाले एकमात्र गोल्फ खिलाड़ी हैं, ठीक है। जीव मिल्खा सिंह 2006 और 8 में जीता था इन्होंने, ठीक है। तो Asian Tour Order of Merit जीतने वाले सबसे युवा भारतीय कौन बन गए हैं? शुभंकर शर्मा, ठीक है, ये याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और वो पांचवें भारतीय हैं। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, एरो इंडिया 2019 और विमानन प्रदर्शनी 20 से 24 फरवरी 2019 तक किस शहर में आयोजित की जाएगी? तो किया जाएगा दोस्तों बेंगलुरु में, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों आपको बता दें पहली बार देश की नागरिक उड्डयन प्रदर्शनी का एक एरो इंडिया 2019 के साथ विलय कर दिया गया है, ठीक है। और एरो इंडिया 2019 और विमानन प्रदर्शनी 20 से 24 फरवरी 2019 तक बेंगलुरु में आयोजित की जाएगी। और अब तक एरो इंडिया रक्षा उन्मुख रहा है, जबकि हैदराबाद में एक अलग नागरिक उड्डयन प्रदर्शनी आयोजित की जाती है, ठीक है। इसका आपको बता दें कि एरो इंडिया 2019 की tagline runway for a billion opportunities है। इसकी टैगलाइन क्या है एरो इंडिया 2019 की? Runway for a billion opportunities, ठीक है। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, बेंगलुरु। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ दोस्तों, भारतीय नौसेना निम्नलिखित में से किस तारीख पर पनडुब्बी दिवस मनाती है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है आठ दिसंबर को, ठीक है। आठ दिसंबर को पनडुब्बी पनडुब्बी दिवस मनाती है भारतीय नौसेना। यह दिन पहली पनडुब्बी आईएनएस कलवरी के उन्नीस सौ सड़सठ में नौसेना में शामिल होने का जश्न मनाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा कि पहला यह दिन जो है पहली पनडुब्बी जो है आईएनएस कलवरी के 1967 में नौसेना में शामिल होने का यह जश्न मनाता है। देखिए दोस्तों 31 मई उन्नीस सौ छियानवे को इस फॉक्सट्राट क्लास पनडुब्बी को 29 साल की सेवा के बाद हटा दिया गया था, ठीक है, 1996 में। तो भारतीय नौसेना निम्नलिखित में से किस तारीख पर पनडुब्बी दिवस मनाती है? आठ दिसंबर को। क्वेश्चन टेंथ है, कहाँ पर तीन दिवसीय सैन्य साहित्य समारोह दो अठारह आयोजित किया जा रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए चंडीगढ़, ठीक है, चंडीगढ़ में। देखिए दोस्तों आपको बता दें तीन दिवसीय सैन्य साहित्य समारोह दो हज़ार अठारह ये सात दिसंबर दो हज़ार अठारह को चंडीगढ़ में शुरू हुआ था। यह उत्सव सैन्य इतिहासकार और पंजाब के मुख्यमंत्री कप्तान अमरिंदर सिंह और पंजाब के राज्यपाल जो बीपी सिंह बदनौर की संयुक्त पहल है। इस उत्सव का उद्देश्य है दोस्तों युवा पीढ़ी को भारत की गौरवशाली सैन्य विरासत से परिचित होने का अवसर प्रदान करना, ठीक है। तो कहाँ पर तीन दिवसीय सैन्य साहित्य समारोह दो अठारह आयोजित किया जा रहा है? चंडीगढ़ में। क्वेश्चन नंबर इलेवन दोस्तों इनमें से किस अभिनव युवा जैव प्रौद्योगिकी पुरस्कार दो अठारह सम्मानित किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन है रजनीश गिरी को, ठीक है। देखिए आपको बता दें रजनीश गिरी को अभिनव युवा जैव प्रौद्योगिकी पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया है। इन्हें बता दें दोस्तों Zika virus capsid folding and इनहिबिटर पर खोज के लिए प्रस्तावित अभिनव फीचर के लिए चुना गया था। वह भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मंडी में सहायक प्रोफेसर हैं। आपको बता दें कि अभिनव युवा जैव प्रौद्योगिकी वित्त पुरस्कार 2005 में जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा स्थापित किया गया था। ठीक है 2005 में स्थापित किया गया था जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा। ठीक है तो इनमें से किसे अभिनव युवा जैव प्रौद्योगिकी पुरस्कार दो अठारह सम्मानित किया गया है? रजनीश गिरी को। ठीक है, ये आईआईटी मंडी में सहायक प्रोफेसर हैं। ठीक है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मंडी में। ठीक है, अब देख ले दोस्तों, लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था किसे न्यू इंडिया इंश्योरेंस का सीएमडी नियुक्त किया गया था। राइट आंसर था इसका ऑप्शन है अतुल सहाय। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था। अब देख लेते दोस्तों आज का आंसर, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। हर वर्ष कब अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन दे रखे हैं, आपको फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर लिखना। ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग एक्टिव रहिए हमारे साथ। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर करें। टारगेट सोलह हज़ार, फटाफट वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइक करेंगे। इस वीडियो को जल्दी से शेयर कर दीजिए आपके सभी दोस्तों के साथ दोस्तों, और इस चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आपने कल की करंट अफेयर्स वीडियोज़ नहीं देखे, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी दोस्तों लास्ट इसकी यहीं पे अभी, तो आप जरूर देख लें एंड स्क्रीन में। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आप हमारे चैनल प्ले लिस्ट में जाकर बहुत सारी वीडियोज़ देख देख सकते हैं, सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है। ठीक है, तो दोस्तों आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।